Dear modern stars, how are you all? I hope you all are fine and enjoying your studies at homes. Students, आप सबको पता है हमारे सेकेंड यूनिट टेस्ट स्टार्ट होने वाले हैं। सो, आज से हम सेकेंड यूनिट टेस्ट का Revision स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले Revision में हम बात करेंगे कबीर के दोहे। सो, आपको Revision 1 में कबीर के दोहे मैंने ऑलरेडी गिवन दे दिए थे। सो Revision 1 डाल करके आपको दो कबीर के दोहे लिखने थे। पहला दोहा था, ऐसी बानी बोलिए मन का आपा खोए, औरन को शीतल करें आपो शीतल होए। एंड सेकंड दोहा था, काल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पल में परलय होएगी बहुरी करोगे कब। ठीक है, तो ये दोनों दोहे आपको लिखने थे। Revision 2 में हम बात करेंगे बेटा शब्दार्थ की। सो आप सभी बच्चे मेरे साथ साथ शब्दार्थ मार्क करते चलिएगा। ये शब्दार्थ हैं पाठ 10 कबीर के दोहे के। सबसे पहले मार्क करेंगे आप बानी मतलब बोली, दूसरा है दो मतलब दोनों, आपा मतलब घमंड या अहंकार, काके मतलब किसके। ठीक है, ये चार शब्दार्थ हो गए। फिर आप आइए पाठ 11 में, अत्यंत मीन्स बहुत अधिक, तमाम बहुत सारी, रिस्ट वॉच कलाई घड़ी, मानसिकता मन की सोच। ठीक है, नेक्स्ट इसके बाद पाठ ग्यारह में बारह में आप देखिए इस क्या है, इस्तेमाल यानी प्रयोग, जादुई लेप जादू का लेप, विचित्र अनोखा, बौना छोटा या ठिंगना। ठीक है, इसको आपको अपनी हिन्दी की कॉपी में नोट करना है। ये 12 वर्ड मीनिंग्स आपको नोट करनी है प्लस लर्न करनी है। सो आई होप आपको आपका हिन्दी का Revision 1 एंड 2 समझ में आया होगा। कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day.